चलिए आप भी फॉर्मेट बनाइए और मेरे साथ साथ करिएगा। मैं भी देखो, मैं चाहूं तो कॉपी कर सकता हूं, लेकिन मैं फिर भी आपके लिए यहां पे करके दिखाऊंगा ताकि आप भी फॉर्मेट बनाएं। आप भी एक बार फॉर्मेट बनाइए साथ के साथ। इसको स्केल से बनाना। सीओएस बात एक ही, आपने आधा लिखा है, सीओएस कुछ नहीं होता, कॉस्ट ऑफ सेल्स होता है वो, और सेम बात होती है, ज्यादा फर्क नहीं रहता हमारा इसमें। कभी डिटेल में करेंगे इस पे डिस्कस। भाई जल्दी जल्दी बनाइए, मेरा फॉर्मेट बनने वाला है। ऑफलाइन में जितने भी बच्चे बैठे हैं सबका रजिस्टर जरूर चेक करूंगा आज, फिर भेजूंगा घर।
पहले हमने किया था फीफो, अब कर रहे हैं lifo, ठीक है ना। पहले फीफो कर लिया था, अब lifo करते हैं। चलिए कर लिया फॉर्मेट तैयार। अब देखिए पहला पॉइंट कहता है एक जैन को रिसीव किया। कहानी एक बात ध्यान रखिएगा, बैलेंस भी कह सकता है, एक जनवरी को हमारा बैलेंस पड़ा हुआ है, तो बैलेंस पड़ा रहेगा तो ये भी ब्लैंक रहेगा, ये भी ब्लैंक रहेगा, सिर्फ बैलेंस वाले कॉलम में हम लिख लेंगे, ठीक है। जरूरी नहीं है कि हर बार यहीं से स्टार्ट होगा, कई बार सवाल में ऊपर कह सकता है बैलेंस है, तो बैलेंस वाला हमारा क्या होगा, स्टार्टिंग एक डेट को हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, बैलेंस बीडी, और ये सारा हमारा ब्लैंक रहेगा, बस बैलेंस वाले कॉलम में आ जाएगा, ठीक है। चलिए रिसीव एक जैन वन दो हजार तीन, तो एक जैन, फिर से हमने रिसीव, सर कितने क्वांटिटी, एक हजार एक रुपए वाला, हजार बचा सर, इशू में कुछ नहीं होगा, एक हजार एक रुपए यानी हजार। जैन दस को भी रिसीव किया है हमने, जैन दस को रिसीव, सर कितने रुपए का रिसीव किया, 260 यूनिट, एक रुपए पांच पैसे, टू सेवेंटी थ्री, ये हाइफन रह जाएगा। अब दो तरीके के सामान हो गए हमारे पास। सर कुछ फर्क तो है ही नहीं, पहले जैसा ही है, अभी फर्क दिखेगा।
अगले पॉइंट पे चलते हैं। जैन 20 को इशू कर दिया, 20 जैन को इशू कर दिया। सर जो 20 जैन को हमने इशू किया है ना, कितने यूनिट इशू किए हैं? 700। तो ये खाली रह जाएगा। 700 इशू किया। मेथड है lifo, lifo का मतलब जो सबसे लास्ट में आया है, सबसे लास्ट में आया है का मतलब नए वाला। तो आपके सामने दो तरीके के स्टॉक है, एक पुराने वाला एक नए वाला। तो हमें कितने यूनिट इशू करने हैं सर? 700। तो अगर हमें 700 करने हैं तो 700 में से पहले नए वाला निकालो सर। तो नए वाला कितना निकलेगा? 260 और रुपए 105, 273। और बाकी और कितने करने हैं 700 में? 340, 440। क्यों? अच्छा 440। तो अब करने हमें 440, दैट इज एक रुपए वाला, ये आ गया 440। अब हम देखेंगे बैलेंस, तो बैलेंस ये वाला थोड़ी बचेगा, ये तो बिक गया यानी निकल गया, इसी में से बचा होगा हमारा कितने? 560, और ये एक रुपए वाला है 560। मैं फर्क भी दिखाता जाऊंगा कि आप देखेंगे पहली दो एंट्री में यहाँ भी सेम था, लेकिन जब हमने ये वाला इशू किया था तो यहाँ पे दो तरीके के वैरायटी बचे थे और दोनों का अमाउंट भी अलग-अलग था, लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक तरीके का वैरायटी हमारे पास बचा हुआ है। तो मेजर डिफरेंस जो आता है ना, जो मेथड चेंज होता है, वो lifo और फीफो चाहे वेटेड हो, वो आपको रिसीव में कभी भी नहीं दिखेगा, हमेशा दिखेगा कहाँ पे इसका इम्पैक्ट, इशू प्राइस के अंदर, ठीक है ना, इसका प्राइस का इम्पैक्ट दिखेगा इशू में। चलिए सर अगले डेट पे आ जाते हैं। फिर से 21 जनवरी को रिसीव किया, 21 जैन को आपने रिसीव किया, कितने रिसीव किए हैं? 400 यूनिट। कितने रुपए वाला? 1.15। कितने हो गए? 460। कितने हो गए? 460। सर ये तो ब्लैंक रह गया। अब मेरे पास दो वैरायटी हो गए, एक 560 एक रुपए वाला, एक 400 1.15 वाला। इसका कीमत हो गया 560, इसका कीमत हो गया 460। मैं इसको थोड़ा ऊपर कर देता हूं क्योंकि यहाँ कोई ज़रूरत है नहीं, हालांकि इसको मैं ऊपर कर देता हूं।
चलिए हमने कहाँ तक कर लिया सर, 21 तारीख तक। 22 तारीख को भी रिसीव किया है हमने सर। 22 तारीख को जो रिसीव किया है 22 जैन, कितने रिसीव किए हैं सर? रिसीव किया है हमने 300 यूनिट। कितने रुपए वाला? 1.25। कितने रुपए का? 375। अब हमारे पास तीन तरीके के वैरायटी, 560, 400, 300, एक रुपये, एक रुपये पंद्रह पैसे, एक रुपये पच्चीस पैसे। तो 375 रुपये का, 460 रुपये का और 560 रुपये का। जिसको दिक्कत हो ना रोक लेना यहाँ पे कि भैया ये समझ में नहीं आ रहा, नहीं तो फिर तो आगे बढ़ने के बाद फिर यहाँ तक किसी बच्चे को दिक्कत। अगले पॉइंट पे चलते हैं सर। अब इशू किया है, अब फर्क दिखना चालू हो जाएगा। इशू जो हमने किया है कब किया है सर? ये किया है जैन 23, तो 23 जैन को इशू किया है। कितने यूनिट किए हैं सर इशू? आप देखिए ये 620 यूनिट। तो अगर हमने 620 यूनिट इशू किए हुए हैं तो उस सिचुएशन में ये तो रह गया ब्लैंक, नहीं, हाँ। अब इशू वाले में आ जाते हैं तो हमें कौन सा पहले बेचना है? पहले 300, क्योंकि हमारा कौन सा चल रहा है lifo, तो पहले नए वाला बेचो। 300 वाला 1.25 गया, करना 620 है, अब 400 में से बेचो 320, कितने वाला 1 पॉइंट, तो ये तो 375 हो गया। ये कितने हो गए बताओ? 368। बैलेंस जो बचा ये तो बचा ही नहीं, 400 पहले हमारा 560 तो पड़ा हुआ ही है एक रुपये, और 400 में से भी 320 चला गया तो 80 पड़ा हुआ है एक रुपये पंद्रह पैसे। तो ये 560 और ये कितना हो गया 92। 23 तारीख के बाद 24 को 240 और इशू कर दिए, 24 जैन को 240 और इशू कर दिए हमने। सर जो 240 इशू किए हैं हमने, तो अब हमारे पास दो तरीके के स्टॉक हैं। अब पहले तो 80 ये निकालो, एक रुपये पंद्रह पैसे। 240 में और कितने चाहिए सर हमें? 60 चाहिए, एक सौ, तो 160 ऊपर वाले में से निकाल लो, रुपए वाले में से, तो 160 और ये हो गया 92। अब यहाँ पे जो बचे हैं ना मेरे पास 400 यूनिट, वो सिर्फ एक वाला बचा है हमारे पास 400 रुपये का।
अब इसके बाद फिर हमने रिसीव किए कितने, 500 यूनिट, हमने रिसीव कर लिए 500 यूनिट। थोड़ा रिसीव कर लिए 500 यूनिट। रिसीव कब किए हमने, 25 को। सर कितने यूनिट, कितने रुपए वाला, कितने रुपए हो गए, ये तो खाली हो गया। अब हमारे पास दो प्रकार के वैरायटी हैं और एक है हमारे पास 501 रुपये 10 पैसे, यानी सर 400 रुपये का सामान और 550 रुपये का सामान। अगला आ जाता है 26 जनवरी को। 26 जैन को आपने क्या कर दिए सर, 26 जैन को आपने इशू कर दिए हैं। 26 जैन को क्या इशू किए हैं सर, एक तो आपने ये किया है 500 कर दिया, कितने इशू किए आपने, 200, नहीं सॉरी 300, तो इसी में से निकल जाएंगे एक रुपये दस पैसे, तो कितने बनते हैं 400, अरे मैंने गलत जगह ले लिया, हाँ 380, 380। अब जो मेरे पास बचा है 400 पुराने वाला एक रुपए के हिसाब से 400 और 500 में से 380 चले गए तो 120, एक रुपये दस पैसे के हिसाब से, ये भी एक स्टेप पीछे चले गए, अच्छा कोई बात नहीं, ये तो हो जाएगा। ये कितना हो गया 132। अगेन मैं आपसे पूछता हूं क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू बताइए तो कितना बनेगा, 532, जो सवाल पूछा गया। पिछले सवाल में देखिए क्लोजिंग स्टॉक कितने का था, इस वाले में कितने का है। तो आपका मेथड बदलने से यूनिट भी देखिए, चलिए पिछले बार यूनिट कितने थे, यूनिट कितने थे, इस बार यूनिट कितने हैं, तो यूनिट में थोड़ी फर्क होगा, पहले भी यूनिट इतने ही थे, अब भी यूनिट, लेकिन प्राइस में फर्क हो जाता है क्योंकि हमने जो बेचा ना वो बेचने का स्ट्रेटेजी क्या था हमारा, अलग था। क्या यहाँ पे सीओजीएस सेम रहेगा? नहीं। अगर मैं आपको पूछूं कि कितने यूनिट कितने का बेचा है, बताइए आप कितने यूनिट इशू हुए टोटल, तो यूनिट तो सेम रहने वाला है, लेकिन आपका जो ये टोटल करोगे ना जो यूनिट वाले कॉलम का, वो क्या आएगा, कंप्लीटली अलग आ जाएगा। समझ में आ रहा है बात आपको, डिफ्रेंशिएट क्या है? तो चलिए आपके लिए मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ, किसी को डाउट इस सवाल में बताइए। दो मेथड हमने कर लिए, ये लाइन और नीचे खींच देते हैं जिसको दिक्कत होगी। दो मेथड कर लिए हमने। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस, इसमें किसी को डाउट है तो बताइए। नहीं डाउट किसी को? सारा समझ में आ रहा है? हमने lifo का भी देख लिया और फीफो का भी देख लिया। इसके बाद हम एक सवाल और देखेंगे वेटेज का। वेटेज के अंदर क्या फर्क रहेगा अभी हमें पता चल जाएगा। वेटेड एवरेज लास्ट मेथड है हमारा वेटेड एवरेज। फिर इसके अंदर शॉर्टेज वगैरह या फिर आपका sales return, purchase return, periodic, सारा आज हमें इसे आज खत्म ही करना है इसको कैसे भी करके, ठीक है ना। क्योंकि अभी तक देखो ना, तो अगर मैं बताऊं ना तो मुझे सिर्फ फॉर्मेट बनाने में और एक एक चीज करने में टाइम लगा है, बाकी लर्निंग वाला ना इसमें पंद्रह मिनट का काम था कि भैया एक बार समझ में आए फिर हम फटाफट उसको क्या कर सकते हैं, खुद ही कर सकते हैं, ठीक है ना।